नमस्कार दोस्तों, मैं आपके अपने चैनल वैदिक ज्योतिष में आपका स्वागत करता हूं। जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं स्वस्थ होंगे और माता रानी की कृपा आप सब पर ऐसे ही बनी रहे। आज मैं जो आपके लिए लेकर आया हूं बहुत ही शक्तिशाली प्रचंड हनुमान सम्मोहन मंत्र है। छोटी सी विधि से आप ऐसा सम्मोहन, ऐसा वशीकरण, ऐसा आकर्षण अपने अंदर पैदा कर सकते हैं कि हर कोई आपसे मोहित हो जाएगा। जिससे आप बात करेंगे वो आपसे इतना आकर्षित हो जाएगा कि आप उसे एक बात ही बताएं और दस बार बताएंगे तो वह सुनने पर विवश हो जाएगा और उसे वो बात भी अच्छी लगेगी। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हनुमान जी, माता काली और भैरव बाबा कलयुग के जागृत देवता हैं। इनकी पूजा साधना जितनी सरल है और उतनी ही सिद्धिदायक और जल्दी सिद्ध होने वाली साधना है, क्योंकि ये जागृत देवी देवता हैं। हनुमान बाबा के जो नियम हैं वो तो आप सभी जानते हैं, फिर भी मैं एक बार बता देता हूँ। सबसे पहले आपको मांस मदिरा का सेवन नहीं करना है। दूसरा, आपको लहसुन प्याज का सेवन नहीं करना है एक दिन पहले से एक दिन बाद तक, और जिस दिन आप प्रयोग करेंगे उस दिन तक। साधना के समय आपको भूमि पर शयन करना पड़ेगा। मात्र एक दिन में ही ये साधना सिद्ध हो जाएगी। और ब्रह्मचर्य तो रखना ही रखना है। ब्रह्मचर्य जिस दिन आप साधना शुरू करेंगे उसके एक दिन पहले से और साधना के एक दिन बाद तक आपको ब्रह्मचर्य रखना पड़ेगा। ब्रह्मचर्य का अर्थ ये नहीं है मन पे काबू करें, पराई स्त्री को ना देखें, माँ और बहन समझें। दोस्तों, इसमें आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। इक्यावन सौ बार इस मंत्र को जाप करना है और मंगलवार, शुक्ल पक्ष के मंगलवार से आप कर सकते हैं। और कोई मुस्लिम भाई हैं तो वो नौ चंदी मंगलवार से भी कर सकते हैं। आपको बाबा का चोला चढ़ाना है। चोला का अर्थ है घी, सिंदूर या चमेली का तेल मिलाकर आपको बाबा का श्रृंगार करना है और बाबा को लंगोट अर्पित करें। दो लड्डू लें, उसमें दो दो लौंग के जोड़े लगा दें और एक तुलसी का दल रख दें। बाबा हनुमान से प्रार्थना करना है तो उनकी अर्जी श्री राम से ही लगती है, तो श्री राम की एक माला आपको करना पड़ेगी। ओम राम रामाय नमः कर सकते हैं, ओम रामचंद्राय नमः कर सकते हैं। इन दोनों में से आपको जो सुलभ लगे वो आप कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई मंत्र नहीं है तो जय श्री राम भी 108 बार आप जप सकते हैं। गुरु मंत्र ना होने के कारण आप ओम नमः शिवाय का भी जाप कर सकते हैं।
सबसे पहले गणपति जी का ध्यान करना, उसके बाद गुरु मंत्र का जाप करना है आपको, उसके बाद राम जी की एक माला करना है और राम जी से आपको प्रार्थना करना है, हे प्रभु आप तो दीनदयाल हैं, आप तो कृपालु हैं, मैं बाबा बजरंग बली की सम्मोहन मंत्र का जाप कर रहा हूँ, आपको साक्षी मानकर कर रहा हूँ। आप बोले बाबा बजरंग बली से कि इस मंत्र की सिद्धि मुझे प्रदान करें और मैं ये आपको वचन देता हूँ कि मैं इसको परोपकार के लिए करूँगा, किसी की मतलब कि अपनी भलाई के लिए करूँगा, अपने मतलब कि गलत काम के लिए नहीं करूँगा। बाबा को ये वचन दें। उसके बाद इक्यावन सौ बार इस मंत्र को जाप कर लें। दोस्तों, अब मैं प्रयोग विधि बता देता हूँ आपको। आपको चमेली का तेल और सिंदूर ले लेना है और उस सिंदूर पर इस मंत्र को आपको मिलाना है और उसको मिला के मिक्स कर लेना है अच्छे से और उसकी डिब्बी आपको बनाना है और 11, 21 या इक्यावन बार आप इस मंत्र को बोलेंगे और उस सिंदूर में आपको मिला लेना है और उसी से रोज़ाना आपको तिलक करना है। आप देखेंगे कि आपके अंदर इतना सम्मोहन आ गया है, इतना आकर्षण आ गया है, इतना वशीकरण हो गया है कि अगर आप लगाएंगे तो आप खुद जान जाएंगे। और इसका एक दूसरा प्रयोग बता देता हूँ कि अगर आप सरसों के तेल और सिंदूर को मिलाकर अगर अपने दुश्मन से भी मिलने जाएंगे तो वह ऐसे ही घबराने लग जाएगा, उसके मन में अपने आप ही डर पैदा हो जाएगा। ये बाबा बजरंग बली की कृपा से होगा। दोस्तों, इस मंत्र से पुरुष और स्त्री दोनों का ही सम्मोहन होता है, आकर्षण होता है। तो इसका दुरुपयोग नहीं करना है, क्योंकि आपने श्री राम जी को वचन दिया है और वचन भंग होने पर आपको ही दुष्परिणाम देखने होंगे। अब मैं आपको मंत्र बता देता हूँ। ओम नमो आदेश सिद्धि। सिंदूर कहाँ से आया? सिंदूर सुमेरु पर्वत से आया। सिंदूर कौन लाया? सिंदूर गौरी पुत्र गणेश लाया। सो सिंदूर कौन को चढ़े? सो सिंदूर वीर हनुमान को चढ़े। ओम सिंदूर महासिंदूर तिलक तेल से करे, ताका दुश्मन टरे। हाथ में लड्डू मुख में पान, बारह बरस का वीर हनुमान, बाल कुमार वीर हनुमान जी की जो पूजा मेटे, राजा मेटे राजा से जाए, प्रजा मेटे धन पुत्र से जाए, खप्पर में खाए मसान में रहे, अंजनी माई रक्षा करें। दोस्तों, ये मंत्र मैंने लिख कर भी बता दिया है, बोल कर भी बता दिया है। इसी तरह की जानकारी के लिए हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ें और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। जय माता जी, आपका दिन शुभ रहे।